बगवान शिव जो देवों के देव महादेव हैं इस समस्त ब्रमान के कर्ण कर्ण में बसी हुई असीम उर्जा शिव ही हैं शिव जी को भूले नाथ कहा जाता हैं क्योंकि वे अपने भक्तों की सभी मनोकामनाय पूर्ण करते हैं शिव जी को शिव शंकर, शिव गुरु, आदी योगी, महादेव, पशु पतीनाद ऐसे कई नामों से जाना जाता हैं वैसे तो शिव जी के 10,000 नाम हैं लेकिन भक्त उन्हें प्यार से भूले भाबा कहते हैं क्योंकि वे अपने भक्तों में कोई भी भेदभाव नहीं करतें चाहे दानम हो या देवता, चाहे पशु हो या मानव, इन सभी पर समान क्रीपा बरसाते हैं, एक बूंद जल से भी प्रसन होने वाले, शिव जी आप सभी पर क्रीपा करें, महाशिवरात्री हिंदू धरम के सबसे पवित्र त्योहारों में से एक है, प्राचिन मानेताओं सबसे पहले भ्रमदेव और भगवान विश्नुजी ने शिवलिंग की पूजा की और इसे भ्रमान की सबसे पहली पूजा भी मानी जाती हैं, उसके बाद मा सरस्वती, मा लक्ष्मी, देवी रती और मा गैत्री ने शिवरात्री का व्रत रखा, और इस व्रत को संसार का सब महाशिवरात्री का बड़ा ही महत्व है जो भी भक्त महाशिवरात्री की राद भर जाकर शिवजी की अराधना करते हैं शिवजी ऐसे भक्तों पर अपार क्रीपा बरसाते हैं और उनकी सभी मनोकामनाई पूर्ण करते हैं बोलेनात अपने भक्तों पर जितनी जल्दी प्रसन पशुपतिनात कहा जाता है, ये तो आप सभी जानते हैं. वे संसार के समस्त प्राणियों के पालन हार हैं इस दिन किसी भी प्राणी को कोई भी कस्ट हो ये शिव जी को बिलकुल भी पसंद नहीं इस दिन समस्त संसार शिव शक्ती से भर जाता है ऐसे में अगर आग किसी प्राणी के प्राण हर लेते हैं आते किसी प्राणी को कस्ट पहुंचाने की कोशिश करते हैं तो आपको शिवजी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। ते भूलकर भी इस दिन किसी प्राणी को कस्ट ना दे ताते इस दिन मासाहार करना वर्जित माना गया है। दूसरी बात है इस्त्री को कस्ट देना। दोस्तो शिव जी और माप पार्वती के अर्द नारेश्वर रूप को नारी शक्ती का प्रतीक माना गया है। अगर आप इस दिन किसी इस्त्री का अपमान करते हैं अत्वा उसके साथ मार पिट करते हैं तो आपको नरक में ही जाना पड़ेगा और भगवान शिव के क्रोध का सामना करना पड़ेगा। साथ ही अगर कोई व्यक्ति किसी इस्त्री के विवाह में बाधा उत्पन करने का काम करता है तो वह भी शिवजी के दंड का अधिकारी बन जाता है ऐसे व्यक्ति को शिवजी कभी भी शमा नहीं करते तीसरी बात है अपमान करना दोस्तो शिवजी के अनुसार महा शिवरात्री के दिन भूल से भी अपने गुरू एवं माता पिता का अपमान ना करें शिवजी को आदी गुरू कहा जाता है आता है वह इस्त समस्त संसार के सबसे पहले गुरू है और सिष्टी के पालनहार होने के कारण वह सभी के माता पि पाइदा ही करना। महाश्रिवरात्री के दिन मन और तन दोनों को पवित्र रखकर अपना ध्यान शिव की अराधना में लगाना चाहिए। इस दिन कोई भी ऐसा कारिया ना करें जिससे आप आप पवित्र हो जाएं। इस दिन भूल कर भी किसी इस्त्री के साथ शारिरिक बंद ना बनाएं। ऐसा करना वर्जित माना गया है। इस दिन रात भर जागने की बजाएं। अगर आप भोग विलास पे मन लगाएंगे तो शिव की किरपा से वंचित रह जाएंगे। पांचवी बात है फाइदा उठाना। दोस्तों भगवान शिव भोले नाथ हैं। अथवा पैसो को लेकर धोके बाजी करता है। शिव जी ऐसे व्यक्ति को दंड के पात्र ही समस्ते हैं। तो दोस्तों ये थी वो पांच काम जो हमें शिवरात्री के दिन नहीं करने चाहिए।